Transformer एक नॉन ओहमिक डिवाइस है जो कि निकोला टेस्ला ने इन्वेंट की थी ताकि एनर्जी लॉसेस से बचा जा सके जब हम करंट को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र कर रहे हों। जोज लॉ की इक्वेशन से हमने देखा था कि जितनी ज़्यादा अमाउंट ऑफ करंट हम इनपुट पे देते हैं, एनर्जी लॉसेस जो कि हीट की फॉर्म में होगी वो उतनी ही ज़्यादा होगी। इसमें निकोला टेस्ला ने यह आइडिया यूज़ किया कि क्यों ना हम वोल्टेज की वैल्यू को चेंज करके करंट की वैल्यू को चेंज कर सकें, क्योंकि according to non ohmic circuits voltage की वैल्यू हम जितनी ज़्यादा बढ़ाएंगे करंट की वैल्यू उतनी कम होती जाएगी, एंड वाइस वर्सा कि करंट की वैल्यू जितनी ज़्यादा करेंगे वोल्टेज की वैल्यू उतनी कम होगी। सो निकोला टेस्ला ने बोला कि हम अमाउंट ऑफ करंट को इनपुट पे कम से कम करें ताकि एनर्जी लॉसेस जो हीट की फॉर्म में हो रहे हैं उनसे बचा जा सके। तो हम Transformer में सिंपली करते क्या हैं, वोल्टेज की वैल्यू को वेरी करने से आउटपुट में जो करंट की वैल्यू है उसको कंट्रोल करते हैं। तो transformer is an electrical device in which we use to vary the value of voltage. Transformer को यूज़ करके हम वेरी करते हैं, चेंज करते हैं अमाउंट ऑफ वोल्टेज और इनडायरेक्टली करंट की वैल्यू को भी चेंज करते हैं। इसका वर्किंग प्रिंसिपल म्यूचुअल इंडक्शन है। आप अगर म्यूचुअल इंडक्शन की वर्किंग देखें तो सारी की सारी जो Transformer की वर्किंग है वो म्यूचुअल इंडक्शन ही है, क्योंकि इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो है म्यूचुअल इंडक्शन। म्यूचुअल इंडक्शन में हमने देखा था कि एक कॉइल में करंट की चेंज की वजह से दूसरी कॉइल में इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होती है। सो वही इसका सारा का सारा काम होगा Transformer में भी। इसकी कंस्ट्रक्शन अगर हम देखें तो हमारे पास एक ये क्यूब शेप का एक आयरन कोर होता है, सॉफ्ट आयरन कोर होता है, जिसके ऊपर हमने दो कॉइल्स को लपेटा होता है। एक को बोलते हैं प्राइमरी कॉइल और जितने नंबर ऑफ टर्न्स हमने इस कॉइल पे दिए होंगे उसको हम बोलेंगे NP, that is primary coil. Primary coil को हमने इनपुट में अल्टरनेटिंग करंट सप्लाई दी होती है। सो, यहाँ पे हमारे प्राइमरी कॉइल में हमारे पास आ जाएगी एसी सप्लाई और ये जो दूसरी कॉइल है ये है सेकेंडरी कॉइल। सेकेंडरी कॉइल है, यहाँ पे हमने लोड को लगाया होगा। लोड से मुराद है जो भी चीज़ इलेक्ट्रिकल एनर्जी को यूज़ कर रही है वो लोड होगा। तो सेकेंडरी कॉइल में कितने नंबर ऑफ टर्न्स होंगे कॉइल के, वायर के, उसको हम बोलेंगे N S. So iron core हो गया, उसके ऊपर हमने दो कॉइल्स को लपेटा हुआ है। प्राइमरी कॉइल के साथ एसी सप्लाई हमने लगाई हुई है, जबकि सेकेंडरी कॉइल वो है जो कि उस इसमें जनरेट होने वाली करंट को यूटिलाइज करेगी। एसी सप्लाई, पावर सप्लाई जो प्राइमरी के साथ अटैच है और लोड जो सेकेंडरी के साथ अटैच है। यहाँ पे एक चीज़ आप याद रखें कि Transformer में जो दोनों की दोनों कॉइल्स होती हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी, उनके दरमियान कोई भी इलेक्ट्रिकल कनेक्शन नहीं होता। इलेक्ट्रिकली वो एक दूसरे से आइसोलेटेड होती हैं, अलग-अलग होती हैं। इनका जो आपस में कनेक्शन है वो सिर्फ और सिर्फ मैग्नेटिकली हैं, ये आपस में मैग्नेटिकली कनेक्टेड होती हैं, इलेक्ट्रिकली इनके दरमियान कोई भी कनेक्शन नहीं होता। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखें। ओके, सो वर्किंग प्रिंसिपल इसका, वर्किंग जो इसकी है बड़ी सादी सी है। जैसे कि हमने वर्किंग प्रिंसिपल इसका देखा, म्यूचुअल इंडक्शन है, तो म्यूचुअल इंडक्शन वाला अगर आपको टॉपिक प्रिपेयर है तो 80% आपका वैसे ही Transformer की वर्किंग जो है वो क्लियर होगी। ओके, सो वर्किंग अगर हम देखें स्टेप बाय स्टेप तो होता क्या है, the primary coil attach with the AC supply. हमने प्राइमरी कॉइल को अटैच किया हुआ है एसी सप्लाई से, ये एसी सप्लाई का सिंबल है, मतलब अल्टरनेटिंग करंट हमने इसके साथ अटैच की हुई है। So as current continuously change in primary coil, क्योंकि अल्टरनेटिंग करंट कहते ही उसे अल्टरनेटिंग करंट इसलिए क्योंकि वो हर टाइम क्या अपनी पोलैरिटी क्या कर रही होती है, चेंज कर रही होती है। सो, जब इसमें, अ, इस कॉइल में जो करंट है वो फ्लो कर रही है वो चेंज होगी तो इसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का प्रोसेस होगा जिसकी वजह से इसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगी, और वो इंड्यूस्ड E M, अ, ईएमएफ जो है ईपी वो किसके इक्वल है, वीपी, क्योंकि ईएमएफ बेसिकली हम उसको वोल्टेज से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सो, इसकी प्राइमरी कॉइल में जनरेट होने वाली जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है वो किसके इक्वल होगी, अकॉर्डिंग टू फैराडे लॉ हमें उसकी मैग्नीट्यूड पता है, N delta phi over delta T. अब क्योंकि ये प्राइमरी कॉइल की बात कर रहे हैं तो सबके साथ हमने पी पी लगा दिया है। अब जब इसमें करंट चेंज होगी, जब इसमें करंट फ्लो कर रही है तो डेफिनेटली इसके इर्द गिर्द मैग्नेटिक फील्ड भी जनरेट होगी, क्योंकि whenever there is a current there must be a magnetic field around it. तो इसमें करंट जब फ्लो करेगी तो इसके इर्द गिर्द मैग्नेटिक फील्ड लाइन जनरेट होंगी जो कि सेकेंडरी कॉइल में से भी पास करेंगे। अब जब प्राइमरी कॉइल में फ्लो करने वाली करंट की वैल्यू चेंज होगी तो उससे जनरेट होने वाली मैग्नेटिक फील्ड लाइन भी चेंज होगी, जिसकी वजह से सेकेंडरी कॉइल में से गुजरने वाली मैग्नेटिक फील्ड लाइन भी चेंज होगी, जिसकी वजह से इसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगी सेकेंडरी कॉइल में भी। So due to change of magnetic field line passing through secondary coil and induced EMF generated in the secondary coil. So जब इसमें से पास करने वाली मैग्नेटिक फील्ड लाइन चेंज होगी तो सेकेंडरी कॉइल में भी इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगी, और अगेन उसकी मैग्नीट्यूड हम कैसे दे सकते हैं, E S is equal to V S is equal to N S delta phi over delta T. Induced E M F की वैल्यू होती है N delta phi over delta T, और क्योंकि ये सेकेंडरी कॉइल की बात हो रही है तो सबके साथ हमने एस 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 लगा दिया है, और E M F basically voltage होता है तो हमने इस ये वाला सिंबल भी यूज़ कर सकते हैं। सो, अब ये जो सारे का सारा सिनेरियो हो रहा है, ये एक कॉइल में चेंज ऑफ करंट की वजह से दूसरी कॉइल में इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट हो रही है। तो जब भी कभी चेंज आ रहा हो, किसी भी चेंज को रिप्रेजेंट करना हो, तो हम हमेशा मैथमेटिकली उन दोनों को एज अ रेशियो रिप्रेजेंट करते हैं, मतलब दोनों को डिवाइड की फॉर्म में लिखते हैं। तो कितना चेंज आ रहा है वो देखने के लिए हम इक्वेशन नंबर वन को इक्वेशन नंबर टू से डिवाइड करते हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड लेफ्ट के साथ और राइट हैंड साइड राइट के साथ डिवाइड होगी। तो जब ये दोनों डिवाइड होंगी तो हमारे पास डेल्टा फाई डेल्टा फाई से कैंसिल हो जाएगा, डेल्टा टी डेल्टा टी से कैंसिल हो जाएगा। सो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी V S over V P is equal to N S over N P.
सो अगर हम देखें यहाँ पे तो हमारे पास वी एस क्या है, वो वोल्टेज जो सेकेंडरी कॉइल में जनरेट होगा या वो ई एम एफ जो सेकेंडरी कॉइल में जनरेट होगी। वी पी क्या है, वो वोल्टेज या वो ई एम एफ जो प्राइमरी कॉइल में हमने दी हुई है। इसी तरह एन एस क्या है, number of turns at secondary coil, और एन पी क्या है, number of turns in primary coil. So अगर इस इक्वेशन से हम देखें तो हमें पता चलता है कि सेकेंडरी कॉइल में कितना वोल्टेज है वो डायरेक्ट रिलेटेड है number of turns in secondary coil, और वी पी डायरेक्टली रिलेटेड है एन पी के साथ, दो, क्योंकि दोनों सेम इक्वेशन की सेम साइड पे आ रहे हैं। अगर ये न्यूमिनेटर पे है तो ये भी न्यूमिनेटर में है, ये डिनोमिनेटर पे है तो ये भी डिनोमिनेटर पे है। तो इस इक्वेशन से हमें इंफॉर्मेशन क्या मिलती है कि induced EMF generated in a coil is directly proportional to the number of turns in the coil. So इस इक्वेशन से हमें पता चला कि किसी भी कॉइल में कितनी इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगी वो डायरेक्टली रिलेटेड है कि हमने उसको नंबर ऑफ टर्न्स कितने दिए हुए हैं, उस, उस कॉइल के ऊपर उस कितने नंबर ऑफ वायर्स हमने उसको दिए हुए हैं। जितने ज़्यादा नंबर ऑफ वायर्स हम उसे देंगे उसमें जनरेट होने वाली इंड्यूस्ड ईएमएफ की वैल्यू उतनी ही ज़्यादा चेंज, ज़्यादा जनरेट होगी। और किसी कॉइल में अगर नंबर ऑफ वायर की जो नंबर ऑफ टर्न्स हैं वो जितने कम होंगे तो उसमें उतनी ही कम इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगी। तो इसका मतलब है कि हम नंबर ऑफ टर्न्स जो हम दे रहे हैं कॉइल को वायर के, वो चेंज करने से उसमें जनरेट होने वाली इंड्यूस्ड ईएमएफ को चेंज कर सकते हैं। और इसी तरह इंड्यूस्ड ईएमएफ को अगर हम चेंज करेंगे तो उससे पैदा होने वाली इंड्यूस्ड करंट भी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। सो इनडायरेक्टली हम just by changing the number of turns of coil हम उसमें पैदा होने वाली इंड्यूस्ड करंट को कंट्रोल कर सकते हैं। तो इस बुनियाद पे Transformer के दो टाइप्स बनती हैं। बाज़ औक़ात हमें आउटपुट पे इंड्यूस करंट की वैल्यू बढ़ानी होती है, बाज़ औक़ात कम करनी होती है। तो दोनों के लिए हम अलग-अलग Transformer यूज़ करते हैं। एक को बोलते हैं स्टेप अप Transformer और एक को बोलते हैं स्टेप डाउन Transformer। अपने नाम से जाहिर है कि स्टेप अप Transformer वो हैं जो कि वोल्टेज की वैल्यू को, ईएमएफ की वैल्यू को बढ़ाने के लिए यूज़ होते हैं। और स्टेप डाउन Transformer कौन से हैं जो कि इंड्यूस्ड ईएमएफ या वोल्टेज की वैल्यू को कम करने के लिए यूज़ होते हैं। तो जहाँ पे हमें वोल्टेज हाई करने होंगे वहाँ पे हम स्टेप अप यूज़ करेंगे, और जहाँ पे वोल्टेज की वैल्यू को कम करनी होगी वहाँ पे स्टेप डाउन Transformer यूज़ करेंगे। सो स्टेप अप Transformer हमारे पास क्या है, it is a Transformer, it is a type of Transformer which is use to increase the amount of voltage at the output. और ये हम करेंगे कैसे, इस इक्वेशन ने हमें बताया कि सिंपली क्या करें कि number of turns in secondary coil बढ़ा दें number of turns in primary की निस्बत। अगर आप ये फिगर देखें तो हमारे पास जो number of turns primary coil में है वो कम है एज़ कंपेयर टू सेकेंडरी में। तो सेकेंडरी में नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा हो गए, जिसकी वजह से इसमें जनरेट होने वाला इंड्यूस्ड ईएमएफ या हम वोल्टेज उसे बोलें, जो वोल्टेज सेकेंडरी कॉइल में जनरेट होगा वो प्राइमरी की निस्बत ज़्यादा होगा।
जिस तरह से स्टेप अप Transformer वोल्टेज को बढ़ाता है, उसी तरह स्टेप डाउन Transformer वोल्टेज की वैल्यू को डिक्रीज करता है। It is a type of transformer which is used to decrease the amount of voltage at output. और इसके लिए हम करते क्या हैं, in step down transformer number of turns in secondary coil will be lesser than number of turns in primary coil. और ये करेगा क्या कि वोल्टेज जो सेकेंडरी कॉइल में होगा उसको कम कर देगा voltage at the primary coil की निस्बत। सो अगर आप इसकी फिगर देखें तो अगर आप देखें कि इसमें प्राइमरी कॉइल में नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा थे, यहाँ पे वोल्टेज उसको ज़्यादा मिल रहा होगा, लेकिन सेकेंडरी कॉइल में नंबर ऑफ टर्न्स कम कर दिए हैं। क्यों कम कर दिए हैं? ताकि यहाँ पे जो वोल्टेज जनरेट हो उसकी जो वैल्यू है वो प्राइमरी कॉइल की निस्बत जो है वो कम हो। सो that's mean जहाँ पे हमें हाई वोल्टेज की वैल्यू चाहिए हम वहाँ पे स्टेप अप Transformer यूज़ करेंगे, और जहाँ पे कम वैल्यू चाहिए वोल्टेज की वहाँ पे स्टेप डाउन Transformer यूज़ करेंगे। सो, हमारे पास आइडियल Transformer क्या होगा? हमने Transformer को ब-, बनाया किस लिए था? ताकि जितनी हम इसे इनपुट में पावर दे रहे हैं वो सारी की सारी हमें आउटपुट, अ, में पावर जो है वो मिले, कोई भी एनर्जी लॉसेस ना हो। सो आइडियल Transformer को हम ऐसे, अ, डिफाइन करते हैं, it is a hypothetical transformer. Hypothetical बोलते हैं कि मस-, अ, मफरूज़े के तौर पे, क्योंकि 100% एफिशिएंसी प्रैक्टिकली एग्जिस्ट नहीं कर सकती। हम एनर्जी लॉसेस को मिनिमाइज तो कर सकते हैं लेकिन ज़ीरो नहीं कर सकते, हमेशा कुछ ना कुछ एनर्जी एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। सो आइडियल Transformer कौन सा Transformer है जिसकी एफिशिएंसी कितनी हो? 100%। मतलब जितनी पावर हमने इनपुट में दी है सारी की सारी जो है वो हमारी आउटपुट तक पहुंचे। हमें पता है इलेक्ट्रिकल पावर किसके इक्वल होती है, it is the product of voltage and current. So मतलब जहां पे हम वोल्टेज की वैल्यू जितनी कम करेंगे करंट की वैल्यू उतनी बढ़ जाएगी, करंट की वैल्यू जितनी ज़्यादा करेंगे वोल्टेज की वैल्यू उतनी कम हो जाएगी, लेकिन ओवरऑल जो उनका प्रोडक्ट है, जो पावर है वो सेम रहेगी। सो, इसमें भी हमारी कोई भी law of conservation of energy की वायोलेशन नहीं हो रही, जब हम किसी एक चीज़ को बढ़ा रहे हैं तो दूसरी ऑटोमेटिकली कम हो रही, तो प्रोडक्ट दोनों का सेम रहेगा। सो आइडियल Transformer कब होगा? जब जितनी पावर हमने इनपुट पे दी थी वो सारी की सारी आउटपुट पे पहुंचे। इनपुट पे पावर हम कहाँ दे रहे हैं? प्राइमरी कॉइल में। सो इनपुट में जो हमारी पावर होगी वो आ जाएगी, पावर होते वी आई। सो वी की जगह पी आ जाएगा और आई की जगह भी पी आ जाएगा, क्योंकि हम इनपुट दे रहे हैं प्राइमरी कॉइल में। That should be equal to the power output. Again power का फार्मूला we आई है, लेकिन आउटपुट हम कहाँ से ले रहे हैं? सेकेंडरी कॉइल से। तो वी की जगह वी के साथ एस आ जाएगा और आई के साथ भी एस आ जाएगा। सो, अगर यहाँ पे हम रेशो देखें, वी एस इधर जाके डिवाइड हो जाएगा, इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके डिवाइड हो जाएगा। So that will be equal to the I S over I P. इसका मतलब है ratio of voltage will be equal to the ratio of current. इसका मतलब है वोल्टेज की वैल्यू जितनी कम या ज़्यादा होगी उसी निस्बत से हमारे पास करंट की वैल्यू भी कम या ज़्यादा होगी।
जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है कि मैथमेटिक्स में रेशो हमें हमेशा चेंज के बारे में बताता है। सो चेंज जितना वोल्टेज में आ रहा होगा वो इक्वल होगा जितना करंट के करंट में वो चेंज आ करंट में चेंज आ रहा होगा। सो, अगर यहाँ पे आप ध्यान से देखें तो हमारे पास वीपी और आईपी, यहाँ पे वीपी न्यूमिनेटर में है, आईपी डिनोमिनेटर में है, मतलब कि प्राइमरी कॉइल में वोल्टेज और करंट की वैल्यू आपस में इन्वर्स है। इसी तरह सेकेंडरी में वोल्टेज और सेकेंडरी में करंट दोनों एक न्यूमिनेटर में है, एक न्यूमिनेटर में है तो दूसरा डिनोमिनेटर में है, मतलब इन दोनों का आपस में इन्वर्स रिलेशन है। इससे हमें पता क्या चला कि hence by increasing voltage we can decrease the value of current and hence can avoid the energy losses. कि यहाँ से हमें पता चला क्योंकि दोनों के दरमियान इन्वर्स रिलेशन है तो अगर हम वोल्टेज को बढ़ा दें तो करंट की वैल्यू को हम कम कर सकते हैं, और जब करंट की वैल्यू कम होगी तो according to Joule's law energy losses भी हमारे क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। तो इस तरीके से हम करंट को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा रहे हैं एनर्जी लॉसेस के बगैर। एनर्जी लॉसेस ज़ीरो तो नहीं है, लेकिन हमने एनर्जी लॉसेस को मिनिमाइज़ कर दिया क्योंकि कुछ ना कुछ करंट तो है तो कुछ ना कुछ एनर्जी लॉसेस भी लाजमी होंगे। So practically 100% efficiency, efficiency does not exist. Practically हम 100% एफिशिएंट Transformer तो नहीं बना सकते, लेकिन इसने बहुत ज़्यादा हद तक हमारे एनर्जी लॉसेस को मिनिमाइज़ कर दिया था। So few energy losses always there. ये एनर्जी लॉसेस किस वजह से हो सकते हैं? तीन वजूहात मैंने डिस्कस की हैं। सबसे पहले है एडी करंट्स, दूसरा है हीट लॉस और तीसरा है हिस्टेरिसिस। सो एडी करंट्स क्या होते हैं? हमने वायर्स को आपने देखा होगा कि हमने उसके ऊपर एक काली सी टेप चढ़ाई होती है, इंसुलेशन की दी होती है उसको। अगर आप बाहर कभी देखेंगे तो आपको वायर एज it is नज़र नहीं आएंगे, बल्कि हमेशा हमने वायर को एक ब्लैक कलर की टेप के अंदर जो है वो वहाँ रखा होता है। वो जो ब्लैक कलर की टेप है वो प्लास्टिक की भी हो सकती है और वो क्या होते हैं, इंसुलेटर। तो इसका मतलब है कि हमने उसके ऊपर इंसुलेशन चढ़ाई हुई है, उसको सराउंडिंग से इंसुलेट किया हुआ है ताकि अगर कोई परिंदा उसके ऊपर आके बैठे तो उसको करंट ना लगे, या हम उसे टच करें तो हमें करंट ना लगे। तो बाज़ औक़ात ये होता है कि वो इंसुलेशन किसी जगह से ब्रेक हो जाती है, टूट जाती है, ख़राब हो जाती है। जिस तरह अक्सर चार्जर की भी पिन से हमारी वो जो केबल है वो इंसुलेशन अगर ख़राब हो जाए तो तार जो है वो बाहर आ जाती हैं। अब वो इंसुलेशन ख़राब होने की वजह से कुछ थोड़ी बहुत करंट जो है वो इनपुट में जाने से पहले ही सराउंडिंग में चली जाती है, जिसकी वजह से वो एनर्जी लॉस होता है हमारा। So current generated due to imperfect insulation, insulation के ख़राब होने की वजह से जो करंट जनरेट होती है उसको एडी करंट बोलते हैं। और इसकी डायरेक्शन हमेशा ओरिजिनल करंट के परपेंडिकुलर होती है, क्योंकि हमने ज़बरदस्ती इसको ड्रिफ्ट वेलोसिटी दे के वोल्टेज अप्लाई करके चार्जेस को एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहे होते हैं ज़बरदस्ती। और अगर रास्ते में इनको निकलने का मौका मिलेगा तो ये फ़ौरन से वहाँ से निकल के दूर जाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हर चीज़ हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ जाने की कोशिश करती है। तो क्योंकि वहाँ पे नंबर ऑफ़ चार्जेस बहुत ज़्यादा है, जो ही उनको बाहर निकलने का रास्ता मिलेगा तो वो राइट या लेफ़्ट वहाँ से निकल जाएगा। सो ये आपको बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है कि जो एडी करंट की डायरेक्शन होती है वो हमेशा ओरिजिनल करंट के परपेंडिकुलर होती है। तो इसको करेक्ट कैसे किया जा सकता है? क्योंकि ये इम्परफेक्ट इंसुलेशन की वजह से है, इंसुलेशन ख़राब होने की वजह से है। सो अगर हम मेक श्योर रखें कि वायर के ऊपर लगी हुई इंसुलेशन जो है वो कहीं से ख़राब ना हो, बिल्कुल परफेक्ट हो, तो एडी करंट से हम एनर्जी लॉसेस से बच सकते हैं। उसके बाद है हीट लॉस। अगर हमारे पास करंट की कहीं पे भी लीकेज होगी तो वहाँ पे हीट जनरेट होगी, क्योंकि अब वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी कहीं यूटिलाइज नहीं हो रही तो वो किस फॉर्म में, हीट की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी और सर्किट को वो डैमेज भी कर सकती है। अगर कहीं पे सर्किट ब्लॉक हो गया है या प्रॉपर लीकेज हमारे पास इंसुलेशन नहीं है, करंट लीक हो रही है, तो उसकी वजह से हमारे पास हीट जनरेट होगी, जिसकी वजह से उस वायर की रेजिस्टेंस भी बढ़ेगी और हमारी जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है वो हीट की फॉर्म में कन्वर्ट होगी। और लास्ट पे है हिस्टेरिसिस। हिस्टेरिसिस बेसिकली एक मटेरियल की प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से अगर हम उसको एक दफ़ा मैग्नेटाइज कर दें तो वो मैग्नेटिक फील्ड हटाने के बाद भी मैग्नेटाइज रहती है। किसी भी मटेरियल की वो प्रॉपर्टी जिसकी वजह से अगर हम उस मटेरियल के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड लगाना छोड़ भी दें तो उसके बाद भी अगर वो थोड़ी देर के लिए मैग्नेटाइज रहती है, मटेरियल की इस प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं हिस्टेरिसिस। और ये मटेरियल डिपेंडेंट है। सेम इसी तरह जैसे अगर आप कोई तवे को चूल्हे के ऊपर अगर आधा पौना घंटा रखें, आधा पौना घंटा चूल्हे के ऊपर रखने के बाद उसको हटाएं, तो ऐसा नहीं होगा कि जो ही आपने तवे को साइड पे किया है तो एकदम से वो ठंडा हो जाए। It will take time, थोड़ा सा टाइम लेगा, उसके बाद जाके वो ठंडा होगा। सेम इसी तरह बाद मटेरियल ऐसे हैं कि जब हम उनको मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं और मैग्नेटिक फील्ड से हटा भी दें तो कुछ देर तक वो मैग्नेटाइज रहते हैं। कुछ मटेरियल ऐसे हैं जिनको मैग्नेटाइज करना आसान है और सेम उसी तरह डीमैग्नेटाइज करना भी आसान है, उनको हम बोलते हैं सॉफ्ट मैग्नेटिक मटेरियल। लेकिन कुछ मटेरियल ऐसे हैं जिन जो तो पहले मैग्नेटाइज होते ही नहीं हैं, लेकिन एक दफ़ा जब मैग्नेटाइज हो जाएं उसके बाद वो डीमैग्नेटाइज नहीं होते, तो ऐसे मटेरियल को हम बोलते हैं हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल। लेकिन याद रखें Transformer में जब भी हमने ये जो आयरन कोर हमने जो यूज़ की है, ये हमेशा हम सॉफ्ट आयरन कोर यूज़ करते हैं जिसको मैग्नेटाइज करना भी आसान हो और डीमैग्नेटाइज करना भी आसान हो। अगर हम हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल यूज़ करेंगे तो पहले तो ये मैग्नेटाइज ही नहीं होगा, और हमें पता है कि Transformer में दोनों कॉइल के दरमियान जो कनेक्शन था वो है ही मैग्नेटिकली था, तो अगर वो मैग्नेटाइज ही नहीं होगा तो हमारे पास आउटपुट में कोई भी वैल्यू नहीं आएगी और जितनी भी हम इनपुट पे दे रहे होंगे वो सारी की सारी एनर्जी हमारी ज़ाया हो रही होगी। सो, इसलिए to overcome this problem we should use soft magnetic material as a core of transformer. Soft magnetic material जिसको मैग्नेटाइज करना भी आसान हो और उसके बाद डीमैग्नेटाइज करना भी आसान हो।
इस तरह से आज के लेक्चर में हमने देखा कि Transformer होता क्या है, इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, इसको हम यूज़ क्यों करते हैं, इसकी कितनी टाइप्स हैं और इसमें एनर्जी लॉसेस कैसे कैसे होते हैं और उनको हम मिनिमाइज़ किस तरह से कर सकते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें हमने आज के लेक्चर में Transformer के बारे में कवर की हैं।